Hello everyone, आज मैं आप लोगों के साथ Paro inspired makeup look share करने वाली हूँ मूवी देवदास से। इस लुक की मुझे हद से ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी, सो फाइनली आज टाइम निकाल के मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। आशा करती हूँ कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ये रहा वो लुक, मैंने काफ़ी हद तक कोशिश की हुई है कि सेम हो पाए, अगर नहीं हुआ है तो माफ़ करना। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि मैं यहाँ पर उनके जैसे दिखने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। हाँ, उनके मेकअप लुक को मैंने कॉपी किया हुआ है क्योंकि आप लोगों ने ही रिक्वेस्ट की थी। सो वीडियो पसंद आए, आपको अच्छा लगे तो मेक श्योर लाइक कर दें। आपका एक लाइक हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलो देखते हैं कि इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया। सबसे पहले मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट लेंसेज लगा ले रही हूँ। ये है ओलेंस ब्रांड की और लेंसेज सेम ऐसी एस की भी थी तो इसलिए मैंने लगाया हुआ है। लुक अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना। आपका लाइक ना इतना ज़्यादा मोटिवेट करता है कि मैं क्या बताऊँ, मोटिवेशन मिलता है आपके लाइक से। तो आज मैं आईब्रो फिल करने से स्टार्ट कर रही हूँ। आईब्रो फिल करने के लिए मैं यहाँ पर बी यू का आईब्रो शेपिंग किट यूज कर रही हूँ। यहाँ से मैंने मीडियम ब्राउन शेड पिक किया हुआ है, आईब्रो फिल कर ले रही हूँ। आईब्रो फिल करने के लिए मैंने यहाँ पर ब्रश का यूज किया, यह है रियल टेक्निक का एंगुलर ब्रश। तो बस इसकी हेल्प से मैं अपनी आईब्रो फिल कर ले रही हूँ। और कोई लुक देखना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे ना टैग कर सकते हो उस लुक की पिक, तो मैं ज़रूर रिक्रिएट करूँगी, आप लोग के साथ शेयर करूँगी। आप लोग अगर आइडियाज़ दोगे तो मैं अच्छे अच्छे कंटेंट आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो आप लोग बताइएगा कि आपको क्या देखना है। और हाँ, आप लोगों ने मेरे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब करा है कि नहीं, Priya Deep ब्लॉग, अगर आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो मेक श्योर मेरे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वहाँ पर भी हम डेली शाम को सात बजे या साढ़े सात बजे वीडियो डालते हैं। बस अब यहाँ पर आईब्रो को क्लीन करने के लिए मैंने पर्पल का S T concealer palette use किया। इसमें आपको सिक्स कलर मिलते हैं, colour corrector, orange colour corrector, green colour corrector, concealer shade और थिक है, हाई कवरेज कंसीलर है, हाईली रिकमेंडेड है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, कोई भी शिकायत नहीं आएगी इस कंसीलर के साथ आपको। तो बस ऐसे ही मैं मेरी आईब्रोज़ को क्लीन कर ले रही हूँ। इससे काफ़ी प्यारा सा लुक आता है, आईब्रोज़ आपकी इन्हेंस हो जाती है। आईब्रो इन्हेंसर भी आता है, अगर आपके पास नहीं है तो आप कंसीलर को as a eyebrow enhancer use कर सकते हो। तो बस कुछ इस तरीके से मैंने लगा लिया। अब एक ब्रश की हेल्प से आपको ब्लेंड करना है, ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो बस मैंने ब्लेंड कर लिया है। और हाँ, आज मैंने स्किन केयर पहले ही फॉलो कर लिया था। अब मैं यहाँ पर सीरम के लिए यूज़ कर, सॉरी फेशियल ऑयल के लिए यूज़ करूँ G B raspberry facial oil. काफ़ी अच्छा फेशियल ऑयल है, आपके फेस को हाइड्रेट प्लस मॉइस्चराइज करता है। लंबे टाइम तक आपका फेस मॉइस्चराइज रहता है। मॉइस्चराइज़र से ज़्यादा मुझे फेशियल ऑयल यूज़ करना पसंद है, जस्ट because मेरी स्किन एक्सट्रीमली ड्राई है। आप लोगों को पता है, आप लोग इतने दिन से देख रहे हो मुझे तो ये तो पता चल ही गया है। स्टार्टिंग में नहीं थी, लेकिन हाँ इतने सारे प्रोडक्ट मैंने मेरे फेस पर ट्राई किए तो स्किन मेरी ड्राई हो गई है।
इसलिए मुझे अच्छे से स्किन केयर फॉलो करनी पड़ती है। प्राइमर के लिए मैं यहाँ पर मिलानी का परफेक्शन प्राइमर यूज कर रही हूँ। कलर करेक्टर परफेक्शन प्राइमर है। अगर आपको डार्क सर्कल वगैरह की प्रॉब्लम है, अनइवन स्किन है, तो आपको ये प्राइमर ज़रूर ट्राई करना चाहिए। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है बट आपके मेकअप को लॉन्ग स्टे करता है। फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पर एस क्यू का लिक्विड फाउंडेशन यूज कर रही हूँ। मेरा सेड क्या है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन मिल जाएगा, तो सेड के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक ज़रूर करें। अब इसको मैंने अच्छे से फेस पे, नेक पे लगा लिया। अब एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर ले रही हूँ। ये मेरा बिल्कुल शेड है, आप देख सकते हो। आ, अब मैं आप देख सकते हो नहीं बोलूँगी। अच्छा, वीडियो अभी तक आपने लाइक करा कि नहीं? अगर अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दें। मैं आप लोगों के साथ हेयर स्टाइल भी शेयर करने वाली हूँ। डेली वीडियोज़ में ऐड कर देती हूँ जो भी हेयर स्टाइल मैं बनाती हूँ, क्योंकि आप लोग बोलते हो दी आपने हेयर स्टाइल नहीं डाला, आपने हेयर स्टाइल नहीं डाला, तो इसलिए मैं लगे हाथ हेयर स्टाइल भी रिकॉर्ड कर लेती हूँ। थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाता है क्योंकि जब आप ऑफ कैमरा करते हो तो जल्दी जल्दी कर सकते हो, लेकिन जब आप कैमरा चालू करके हेयर स्टाइल करते हो ना तो टाइम लगता है। अब मैं यहाँ पर कंसीलर के लिए फिर से उसी पैलेट का यूज कर रही हूँ। यहाँ से कंसीलर सेट पिक कर रही हूँ आइज़ के नीचे और आईलिड पे as eye shadow primer use कर रही हूँ। नोज़ पे थोड़ा सा यहाँ आप देख सकते हो हाईलाइटिंग पर्पज़ से लगा रही हूँ। कंसीलर हमेशा हाईलाइटिंग पर्पज़ से ही यूज किया जाता है। कंसीलर हमेशा जब भी आप यूज़ करें अपनी स्किन से वन या टू शेड लाइट यूज करें। कंसीलर हमेशा लाइट यूज करना चाहिए ताकि आपकी आईज़ जहाँ पर आप लगा रहे हो पॉप आउट हो, हाईलाइटेड लगे। तो बस एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर ले रही हूँ। ब्यूटी ब्लेंडर मैं यूज कर रही हूँ रियल टेक्निक का। ब्रशेज़ मुझे रियल टेक्निक के ही पसंद है, रियल टेक्निक पैक। तो इन्हीं दो ब्रांड के ब्रशेज़ मैं यूज करती हूँ। अब मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। कंसीलर को सेट करने के लिए हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं एक ट्रांसलूसेंट पाउडर जो कि है, सॉरी राइस्ड पाउडर है ये, राइस्ड प्रेस्ड पाउडर पलाडियो का। सबसे पहले मैं आइज़ को सेट कर ले रही हूँ ताकि क्रीज़ ना बने, आई शेडो हमारा अच्छे से ब्लेंडेबल दिखे। इसके बाद आइज़ के नीचे क्योंकि कंसीलर लगा हुआ है सेट करना ज़रूरी है, नहीं तो कुछ टाइम बाद क्रीज़ लाइनिंग लाइनिंग सी बन जाती है। आप अक्सर देखते होंगे अगर आप मेकअप अच्छे से सेट नहीं करते, ब्लेंड नहीं करते तो क्रीज़ बन जाता है। तो क्रीज़ ना बने इसके लिए आपको प्रॉपर ख्याल रखना है। तो फेस एंड नेक पे अच्छे से लगा लेना है आपको। ओके, ब्लश के लिए मैं यहाँ पर L.A Girl का स्पाइस ब्लश कलेक्शन यूज करी हूँ। इसमें आपको ब्लश, ब्रोंजर, हाइलाइटर मिल जाता है। सबसे पहले मैंने यहाँ से ब्रोंजर सेट पिक किया, एक कॉन्टोर ब्रश की हेल्प से पाउच बना के आपको ब्रोंजर लगा लेना है कुछ इस तरीके से। अच्छा हाँ, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हो कि नहीं? अगर नहीं फॉलो कर रहे हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, अपनी स्टोरी में मुझे टैग कर सकते हो। मैं आप लोगों की स्टोरी अपनी स्टोरी में ऐड करती हूँ। और हाँ, अगर आप मुझे टैग करते हो तो मैं आप लोगों से बात भी करती हूँ, लेकिन टैग करना है गाइस, डीएम इतने ज़्यादा होते हैं ना कि रिप्लाई कर पाना मेरे लिए इम्पॉसिबल हो जाता है। सो मैं कभी कभी रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ। टू बी ऑनेस्ट मुझे रिप्लाई किए हुए एक महीने से ज़्यादा हो गया। इंस्टाग्राम पे जो डीएम आए हुए हैं, इतने सारे डीएम हैं कि सबका रिप्लाई इम्पॉसिबल है। आप मुझे टैग करोगे तो मैं आपसे बात ज़रूर करूँगी।
तो नोज़ कॉन्टोर भी कर लिया, नोज़ को साफ दिखाने के लिए थोड़ा सा मैंने ब्रश पे पाउडर लगाया, इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया नोज़ के आइज, नोज़ के किनारे किनारे। अब मैं यहाँ पर ब्लश यूज कर रही हूँ। सबसे पहले ब्लश आपको लेना है, हाथ पे निकाल देना एक्स्ट्रा, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। तो बस अब आपको स्माइल करते हुए ब्लश लगा लेना है। बैकग्राउंड में बाबू की आवाज़ आ रही है तो इग्नोर करना आप लोग, खेल रहा है बाबू। तो बस इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से, ताकि हार्ट्स ना दिखे। अब मैं यहाँ पर हाइलाइटर यूज कर रही हूँ उसी पैलेट में से, और एक ब्रश की हेल्प से लगा ले रही हूँ चिक बोन पे। जहाँ पर आपको हाईलाइटिंग की ज़रूरत है आप वहाँ वहाँ पर लगा सकते हो। तो बस पूरे मेकअप को सेट करने के लिए मैं यहाँ पर पलाडियो का डुई सेटिंग स्प्रे यूज कर रही हूँ और ये भी काफ़ी अच्छा है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है। तो अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। इन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड कर दिया है। आई शेडो के लिए मेकअप रेवोल्यूशन का flawless four eye shadow palette use कर रही हूँ। यहाँ से डार्क ब्राउन शेड पिक कर रही हूँ। एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अपनी क्रीज में लगा ले रही हूँ। इसे तब तक आपको लगा के ब्लेंड करना है जब जब आप जब तक आपको ना लगे कि आपका जो आई शेडो वो काफ़ी अच्छी तरीके से ब्लेंड हो गया है, हार्श लाइन विजिबल ना हो तब तक आपको ब्लेंड करना है इसे कुछ इस तरीके से। देखिए बस ऐसे ही मैं दोनों आइज़ में लगा ले रही हूँ। बस ये देखिए कितना ज़्यादा ब्लेंडेबल दिख रहा है। मैं फिर से इसी सेट को पिक कर रही हूँ इस साइज़ में। आप देख लीजिए, कई लोग बोलते हैं दी आई शेडो हमसे दोनों आइज़ में अच्छे से नहीं लगता है, हमेशा मिस्टेक हो जाती है। तो आप देखिए मैं किस तरीके से स्टार्ट कर रही हूँ। इनर कॉर्नर से आपको लेके, सॉरी आउटर कॉर्नर से आपको इनर कॉर्नर की तरफ लेके आना है कुछ इस तरीके से वी शेप में, तभी आप अच्छे से आई शेडो क्रिएट कर पाएंगे। बस यही कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। अब यहाँ से मैं ब्लैक सेट पिक कर रही हूँ क्योंकि एस की जो आइज़ है स्मोकी, स्मोकी प्लस गोल्ड ऐसे करके है। पिक्चर में मुझे जहाँ तक दिख रहा है वैसे ही लग रहा है। मैं मूवी तो देखी हूँ लेकिन बचपन में बहुत छोटी थी तब, और आपको बता दूँ छः साल हो गए हैं मैं कोई भी मूवी नहीं देखी हूँ, कोई भी नहीं। सोच लीजिए इतना टाइम हो गया है। यूट्यूब पे रहती हूँ, मूवी नहीं देखती हूँ। हाँ कभी कभी कॉमेडी सीन देख लेती हूँ। बस ऐसे ही दोनों आइज़ में लगा के आपको ब्लेंड कर लेना है। स्मोकी आई है तो आपको ब्लेंडिंग का पूरा ख्याल रखना है, नहीं तो अच्छा नहीं आएगा लुक। अब मैं यहाँ से इस गोल्ड ग्लिटरी शेड को पिक कर रही हूँ। ग्लिटर नहीं है बट सिमरी शेड है, आप देख सकते हो। फिंगर की हेल्प से लगा रही हूँ, फिंगर की हेल्प से अच्छे से लग जाएगी। तो बस। अच्छा हाँ, रक्षाबंधन का लुक देखना चाह रहे हो आप लोग, जल्दी जल्दी बताइएगा किस तरीके का लुक देखना है आपको, तो मैं उसी हिसाब से वीडियोस प्लान करूँ। बस ऐसे करके मैंने लगा लिया, ये देखिए।
पता नहीं कैसे यार वीडियो लेंथी हो जाता है। अब मैंने फिर से इस सेट को पिक किया है अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ ताकि जो सिमरी आई शेडो है ये बाहर तक ना दिखे। बस आईलाइनर के लिए मैं यहाँ पर एच क्यू का Gel Eyeliner यूज कर रही हूँ और ये काफ़ी पिगमेंटेड Gel Eyeliner है, लॉन्ग स्टे भी करता है। तो बस एक ब्रश की हेल्प से आपको ड्रॉ कर लेना है विंग। ज़्यादा लंबा विंग नहीं बनाना है आपको, छोटा सा बनाना है कुछ इस तरीके से। देखिए अगर आपको इस पर अलग से वीडियो देखना है तो भी बताइएगा, मैं पूछती हूँ, आप लोग बोलते हो नहीं तो फिर मेरा भी दिल नहीं करता कि मैं करूँ कोई काम। आप लोग अगर बोलते हो तो मन करता है, अच्छा लगता है तो फिर वीडियो बनाने में। बस ऐसे ही मैंने इस साइज़ में भी लगा लिया। देखा ना आपने कि कितना आसान है विंग क्रिएट करना। बस हो गया। अब बारी आती है फॉल्सीज की। फॉल्सीज मैंने अमेज़ोन से मंगाई हुई है, काफ़ी अफोर्डेबल रेंज की फॉल्सीज हैं। लिंक तो नहीं दे सकती क्योंकि काफ़ी टाइम पहले मैंने इसे मंगाया था और अभी ये मेरे ऑर्डर डिटेल्स में से भी हट चुका है, तो इसलिए मुझे याद नहीं है कौन सा है, ब्रांड तो मेंशन रहता नहीं है। अक्सर मैं पैक की यूज़ करती हूँ, लेकिन ये मुझे अच्छी लगी, नेचुरल लुक देती है, तो इसलिए मैंने इसे लगाया। अब मैं यहाँ पर कलर बार का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ और ये वाटर प्रूफ मस्कारा है, कुछ इस तरीके से आपको लगा लेना है। बस काजल के लिए मैं यहाँ पर प्लम का काजल यूज कर रही हूँ और ये जेट ब्लैक काजल है, अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। मैं इसे लोअर अपर दोनों लाइन्स पे लगा ले रही हूँ, वाटर लाइन पे लगा ले रही हूँ ताकि आइज़ लुक अच्छी लगे। वाटर लाइन पे अगर आप काजल लगाते हो ना तो आपकी आइज़ बड़ी बड़ी दिखती हैं। तो बस कुछ इस तरीके से मैंने लगा लिया। अब आइज़ के नीचे स्मज कर ले रहे हैं ताकि काजल स्मज ना हो। एक आई शेडो लेना है आपको ब्राउन कलर का, उसी की हेल्प से स्मज कर लेना है। अब मैं यहाँ पर इनर कॉर्नर को हाईलाइट करने के लिए इस सेट को पिक कर रही हूँ, सॉरी ब्रो बोन को हाईलाइट करने के लिए। बस ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको ब्रो बोन हाईलाइट कर लेना है, इनर कॉर्नर हाईलाइट कर लेना है। इनर कॉर्नर हाईलाइट करने से ना आपकी आईज़ पॉप आउट होती हैं, काफ़ी अच्छी लगती हैं, बड़ी बड़ी दिखती हैं। बस इनर कॉर्नर को हाईलाइट करने के लिए मैंने इस कलर को पिक किया हुआ है। बस हो गया। अब यहाँ पर मैं लिपस्टिक के लिए यूज कर रही हूँ हुडा ब्यूटी का लिप क्रेयॉन। हुडा ब्यूटी के लिपस्टिक के साथ ही मिला था मुझे। आ, मैंने इससे ही अपने लिप में फिल कर लिया, लेकिन वो कलर नहीं आया जो लिप जो एस के लिप पे था। तो फिर मैंने क्या किया कि मैंने एक और पर्पल मिनीज़ लिपस्टिक में से एक कलर ट्राई किया। अभी तो मैं लगा रही हूँ हुडा ब्यूटी का ये जो ग्लॉस है, लिप टॉपर क्या बोलते हैं इसको, इसको लगा रही हूँ, लेकिन वो लुक मुझे नहीं मिला जो एस के लिप पे था, तो इसलिए मैंने एक और कलर लिया, उसको लगाया। इस कलर को लगाने के बाद सेम तो नहीं बट हाँ सिमिलर मिल गया, <laughs> सेम नहीं। तो बस ये देखिए हो गया। अब चलो बढ़ते हैं, बिंदी लगा लेते हैं। बस ये देखिए बिंदी लग गई। अब चलो चोट बना लेते हैं। चोट के लिए मैंने कंसीलर पैलेट उठाया, वहाँ से दोनों कलर को पिक किया, इसको पहले लगाया, इसके बाद हल्का सा स्मज किया। अब एक डार्क रेड कलर की लिपस्टिक लेनी है, बीच में लगानी है, ऐसा लगना चाहिए कि ब्लड है। अब फिर से आपको कंसीलर लेना है एंड कंसीलर सेट पिक करना है, इसके ऊपर आपको लगा लेना है। देखिए ऐसा लग रहा है ना कि ब्लड निकला हुआ, सूख गया है, वो क्या ना बन गया चोट का भी निशान। अब चलो बढ़ते हैं हेयर स्टाइल की तरफ। तो आपको बालों में डबल पार्ट कर लेना है, सेक्शन क्या बोलते हैं उसको मुझे इतना नहीं पता। तो कुछ इस तरीके से इतनी दूर की बालों को आपको लेना है, थोड़ा सा राउंड घुमाना है एंड एक क्लिप की हेल्प से सिक्योर कर लेना है। इसको कौन सी क्लिप बोलते हैं बताइएगा ज़रूर। बस ऐसे ही इस साइड में भी आपको कर लेना है। देखा ना आपने कि कितना आसान है हेयर स्टाइल। तो ऐसे ही मैं इधर भी क्लिप की हेल्प से सिक्योर कर ले रही हूँ। अब बनाना है आपको बन। सबसे पहले आपको क्या करना है, क्लिप की हेल्प से इसे सिक्योर करें। इसके बाद बालों को थोड़ा सा पुल करें, लाइक जैसे मैं दिखा रही हूँ। अब पूरे बालों को इकट्ठा करना है, जूड़ा की हेल्प से आपको सिक्योर करना है। इसके बाद यू पिन की हेल्प से आपको सिक्योर कर लेना है, बन बना लेना है। कुछ नहीं करना, कोई भी बन मेकर की ज़रूरत नहीं है आपको, सिंपल वे सिंपल है। अगर आपको लग रहा है कि यहाँ की हेयर स्टाइल निकल रही है तो पिन लीजिए, उसकी हेल्प से सिक्योर कर लीजिए। बस ये देखिए हो गया। डेली के लिए बेस्ट ऑप्शन है। पार्टीज़ वगैरह में भी आप इस हेयर स्टाइल को ट्राई कर सकते हो। आपको क्या करना है, कुछ हाँ हेयर एक्सेसरीज़ की ज़रूरत होती है बालों को सजाने के लिए, ताकि आपके बाल थोड़े से अच्छे लगें, यूनिक लगें। तो अभी मैं यहाँ पर यू पिन की हेल्प से सिक्योर कर रही हूँ। इसके बाद ये देखिए ज्वेलरी की बारी आती है। ज्वेलरी भी मैं पहन ले रही हूँ, पहन ले रही हूँ, क्या बोलते हैं बताना, सिंदूर मांग भरो सजना। इसके बाद ये देखिए मैंने एक्सेसरीज़ की बात की थी तो मैंने लगा लिया, इससे लुक कंप्लीट हो जाता है। सो ये रहा मेरा फाइनल लुक, कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। वीडियो पसंद आया हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो मेक श्योर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस, इस वीडियो को अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इंस्टा, फेसबुक, व्हाट्सएप, व्हाट्सएप, ट्विटर जहाँ पर भी आप एक्टिव हैं शेयर कीजिए। मिलते हैं शाम के साढ़े सात बजे अपने ब्लॉग चैनल पे। Bye bye guys, see you soon, lots of love.